नमस्कार दोस्तों, मैं Pranav आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है dedicated investments. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप सभी से गुजारिश करता हूँ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद जो आपको बेल आइकन मिलेगी तो आप उसको भी प्रेस कर लीजिए, तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। तो जितने भी दर्शक मेरे चैनल को पहले से देखते हुए आ रहे हैं उन सभी को पता है कि मैं रोज Nifty as well as bank Nifty related videos आप सभी के सामने लेके आने की पूरी कोशिश करता हूँ। कुछ ऐसा ही मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ कि on Tuesday that is on thirtieth of March हमें क्या कुछ लेवल्स नजर आ सकती है in Nifty as well as in bank Nifty. उसके पहले देखते हैं जो हम लोगों ने थर्सडे के लिए थर्सडे के दिन वीडियो बनाया था अबाउट फ्राइडे, क्या मूवमेंट आई है कल के मार्केट में और अभी तक मार्केट ने कैसा क्या मूवमेंट हमको देके क्लोजिंग करी है। ये आ गया सर आपके सामने nifty का चार्ट और ये कुछ इस प्रकार का डोजी बनाया है here in nifty, जहां पे ओपनिंग हुई थी उसी के पास एक पॉइंट ऊपर में क्लोजिंग हुई है। ओपनिंग थी 14,500, वहां से उसने हाई भी दिखाया 572, लो भी दिखाया 414 और बाद वहां पे क्लोजिंग करते करते भी सेम जगह पे आके इसने आके अपनी क्लोजिंग कर दी over at the end of the day. अब ये नीचे में एक अपनी लाइन लगी हुई है बहुत पहले की, इसको मुझे एक्सटेंड करना है और मैं इसको एक्सटेंड कर रहा हूँ अराउंड 14,130 के आसपास आती है। इसको मैंने कर दिया सेव। अब जो लोग टेलीग्राम पे जुड़े हैं उनको मैंने एक प्रॉपर ऑडियो मैसेज डाल दिया था और एक मैसेज भी डाल दिया था कि I am not confident on the upward side move in Nifty as well as in bank Nifty. मतलब bank nifty के लिए मैंने स्पेशली डाला था कि bank nifty में जो ऊपर की मूवमेंट आ रही है, जो दिखा रहा है आपको, मैं उसमें कॉन्फिडेंट नहीं हूँ। Same goes for the Nifty also. एक बार आते हैं और 15 मिनट के चार्ट में देखते हैं कि मैंने ऐसा क्यों बोला। सर ये है आपके सामने 15 मिनट का चार्ट। जब आप यहां से ऊपर गए हो और यहां पे आके अपने आप को खुद को संभाला था, आपको पहली बात इस जगह से ऊपर चले जाना था, आप नहीं गए। अगले दिन खोले पूरा फ्लैट और फिर गिरना चालू हो गए। अब आप गिरे हो 14,800 से लेके 14,200 तक, समझ रहे हो आप, 600 पॉइंट की गिरावट दिए हो आप, और आप अचानक एक दिन गैप अप खोल के ऊपर जाना चालू कर लेते हो। सर ये कुछ ना मेरे को जमा नहीं, ये ऐसा कैसे हो सकता है? अनटिल एंड अनलेस एक दो दिन आगे पीछे कहीं इवेंट हो, तो अगर सिचुएशन ऐसी होती है या मार्केट को कुछ बहुत ही जल्दी में काम करना है तो ही ये सिनेरियो होता है जिसमें टच करके हम भाग जाते हैं ऊपर की तरफ में। और जिस जगह पे हम आज बैठे हैं, मतलब आज की 27 मार्च है, कल की 26 तारीख थी, तो अगर मैं 26 मार्च के हिसाब से सारे सिनेरियो को मैं जोड़ता हूं तो सर ऐसा कुछ एकदम से बुलिश हो जाने वाला कोई सिनेरियो आजू बाजू में नहीं है।
और जिस जगह पे हम अभी खड़े हैं उस जगह पे हमको सर टाइम भी तो स्पेंड करना है। हमने, मैंने आपको जब बताया कि अभी तीन हफ्ते कम से कम इसको लगने ही है, सेकंड हफ्ता भी चालू हुआ है, आज का दूसरा दिन है, तीसरा दिन है आज का सैटरडे, ठीक है। तो जब आपको इतना टाइम स्पेंड करना है, how can you fly upwards? तो यही एक सिंपल सी चीज थी जिसके कारण मैंने आपको बोला कि भैया मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूं कि ऊपर की तरफ में जा रहा है तो मैंने उसके अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए नहीं। मैं तो पर्सनली नहीं करता, फिर जहां पे मुझे कॉन्फिडेंस ही नहीं है वहां पे तो मैं, अगर मैं सौदा डाल रहा हूं तो मैं तो जुआ खेल रहा हूं ना। एग्जाम्पल अगर दूं मैं छोटा सा आपको, अगर मुझे गाड़ी चलानी आती नहीं है और मेरे को किसी ने गाड़ी चलाने के लिए दे दिया, स्ट्रेट रोड के ऊपर मुझे सिर्फ एक्सीलेटर दबाना है, आगे में कुछ आएगा तो मेरे को ब्रेक दबाना है। पर अगर मेरे को वहां पे कोई बोलता है कि आगे में आने वाली है ट्रैफिक और वहां पे तेरे को गाड़ी एकदम बिना इधर उधर टच के निकालना है, सर मैं तो पैनिक हो जाऊंगा ना, मुझे तो पता ही नहीं कि मैं वहां पे गाड़ी चला पाऊंगा भी या नहीं चला पाऊंगा। ये सेम सिचुएशन कल मेरे साथ थी। अभी तक तो मैं गाड़ी चलाते हुए आया था, आप अचानक से बुलिश करने के बाद ये बोल देते हो कि देखो हम यहाँ से ऊपर जा रहे हैं। अरे भैया मैंने कभी ट्रैफिक को इतने फास्ट में कभी, मतलब हाँ, अपना, अपने दिमाग के हिसाब से मैंने कभी इतना फास्ट जाके डायरेक्ट ट्रैफिक में गाड़ी कभी नहीं रोकी है ना, मेरे को ट्रैफिक में गाड़ी चलाना जमता है। आपने यही सेम सिनेरियो कर दिया, रुक बिना यहां रुके आप चले गए ट्रैफिक में, कैसे होगा? पॉसिबल ही नहीं है। आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है। यही चीज थी कि यहां से जब ये गाड़ी निकली ऊपर की तरफ में, मुझे यहां कॉन्फिडेंट नहीं आया। और अब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू अभी भी यही है, देखो होना ना होना वो मार्केट के हाथ में है, पर अगर मैं मार्केट का पूरा पास्ट निकाल के देखता हूँ और इतने टाइम से मैं मार्केट में काम कर रहा हूँ, सर मुझे यहाँ पे सिर्फ दो चीजें समझ में आती है। भैया देखो ऐसा है, आपको आना तो है कम से कम 14,100 तक। आप बोलते हो कि भैया देखो मैं तो प्राइस वाइज टूटने से रहा, मेरे को जितना प्राइस वाइज मूवमेंट देना था मैं यहां पे आ चुका हूं, तो आप यहां पे सर टाइम स्पेंड कर दो। एक हफ्ता जो है आप यहां से अभी जैसे आप पे खड़े हो, आप खुल जाओ कल ऊपर गैप अप 650 चले जाओ, फिर घूम के नीचे आओ, फिर एक दिन साइडवेज हो जाओ, फिर एक दिन गैप डाउन खुल जाओ। इस जोन के अंदर में, जोन बता देता हूं आपको मैं, 14,250 से लेके 14,650, ये जो 400 पॉइंट का जो जोन है इसके अंदर में आपको किसी भी हालत में अभी टाइम स्पेंड करना चाहिए। सेकंड पॉइंट, अगर आप बोलते हो कि नहीं टाइम स्पेंड तो सर मेरे से ज्यादा होगा नहीं, मैं भले 2-3 दिन कर लूं पर मेरे को अब जाना है जल्दी ऊपर, तो सर आपको 14,100 तो आना पड़ेगा। या ज्यादा इच्छा है, मैंने आपको बताया था साइकोलॉजिकल लेवल 14,000 तक आओ। अब मैं आपको बताता हूं, अगर ये 14,000 तक नहीं आया पर 14,100 तक आ गया, ये 14,000 के आसपास जिन लोगों ने कॉल को शॉर्ट किया है उनको फंसाने के लिए ये बहुत ही प्यारी जगह है, क्योंकि उनका टारगेट जो है वो 14,000 है और उनके टारगेट को 100 पॉइंट पहले ही अगर यू टर्न घुमा दिया गया सर, वो मार्केट के पीछे पीछे भागते भागते आएंगे कि अरे बाप रे ये चौदह एक सौ तक तो आया था, चल ठीक है 250 आ गया, कोई टेंशन नहीं, अगले दिन मार्केट गैप अप खोल देगा, दिखा देगा मैं नीचे आ रहा हूं, फिर गैप अप खोल देगा, फिर दिखा देगा नीचे आ रहा हूं। ये सिनारियो आपको याद है? ये सिनारियो हमारा लास्ट टाइम कब हुआ था? इस वाले सिचुएशन में हुआ था, याद है? हम नीचे खुलते थे ऊपर जाते थे, ऊपर खुलते थे नीचे आते थे, पर हर बार की जो क्लोजिंग थी, इसके पहले भी एक बार सिनारियो यहाँ पे ऐसा हुआ है, ये वाला सिनारियो देखो याद है, आप मेरा वीडियो जाके देख लो 5 मार्च वाला। ऊपर खुले नीचे आए क्लोजिंग दे दिए, ऊपर खुले नीचे आए क्लोजिंग दे दिए, ऊपर खुले नीचे आए ऊपर आए क्लोजिंग दे दिए। अब ये तीनों दिन की अगर मैं क्लोजिंग देखता हूं तो मुझे क्या दिखता है कि ये क्लोजिंग हर बार के ऊपर में है, पर दिन भर का मूवमेंट कैसे दिखाता है? अरे कुछ नहीं है पुट में पैसा, कुछ नहीं है पुट में पैसा, कुछ नहीं है पुट में पैसा, कुछ नहीं है पुट में पैसा। ये सेटअप अगर यहां पे हमको देखने को मिलता है तो सर ये बहुत ही प्यारी जगह हो जाएगी और ये हमारे ऊपर के सौदों को ऊपर की तरफ भागने के लिए ना, जितनी ज्यादा पोजीशन कॉल के अंदर में शॉर्ट रहेगी, अगर 14,000 टच नहीं होता है तो उतना तेजी से हम ऊपर की तरफ में जाएंगे, उतने तेजी से ये लोग अपना स्टॉप लॉस काटने को आएंगे। अरे बाप रे 100 पॉइंट से इसने मेरा टारगेट देखो रोक दिया, पर देखो 900 पॉइंट का लॉस खाया। ये सेटअप वहां पे हो सकता है। तो मार्केट के पास में क्या सिचुएशंस है, मैंने आपको पूरी कंडीशंस यहाँ पे समझा दिया। टाइम स्पेंड कर लो, घूम फिर के आ जाओ 14,250 तक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो आपको सर 14,100 तक आना पड़ेगा, और 14,100 के नीचे अगर आप जाते हो तो 14,000 तक आप बिल्कुल जा सकते हो साइकोलॉजिकल लेवल को टेस्ट करने के लिए, जिसके लिए मैं फिलहाल अभी आज के तौर पे according to the Friday's closing I am not that much interested for 14,000, I am interested for 14,100। अगर ये वहां तक आ जाता है तो बेस्ट है मेरे लिए। उस जगह पे मैं थोड़ा सा अपना और माल उठाने की कोशिश पर्सनली करूंगा। और जो पोर्टफोलियो के उसके लिए स्टॉक्स तो मैंने आपको बोल दिया है, मैंने तो मतलब 25 तारीख को ही उठा लिए हैं कुछ स्टॉक्स, पूरा पैसा इन्फ्यूज अभी तक नहीं किया है। पूरा पैसा जब एक अच्छी मूवमेंट आना चालू करेगी या मेरे को ये बॉटम तक मिलेगा तो मैं अपना पूरा पैसा वहां लगाने के लिए इंटरेस्टेड हूं। एक तो मैं 10-20 रुपए नीचे खरीदूंगा अभी अकॉर्डिंग टू दिस मार्केट, या मैं 30 रुपया ऊपर में खरीदूंगा। बस मुझे सेफ्टी दे दो कि आप एक तो नीचे की तरफ में आ रहे हो तो मैं कम में ले लूं, नहीं ऊपर जा रहे हो बिना किसी झिझक के तीस रुपए ज्यादा लो मेरे से, मेरे से तीस रुपए का ज्यादा प्रीमियम लो और मेरे को माल दे दो। तो टारगेट्स तो अपने को पता है कि अपने को यहाँ से अब कहाँ तक जाना है, ठीक है। तो ये मैंने पूरा आपको डिटेल में अबाउट nifty बता दिया, नीचे के टारगेट्स बता दिए, ऊपर में सर आना है तो यहाँ तक बिल्कुल आ सकता है 650, ट्रैप करना है 14,700 तक भी आ सकता है। मैं फिलहाल कॉल साइड में बैठने के लिए थोड़ा सा झिझकूंगा क्योंकि सर यहाँ पे जो काम है ना ये होना बाकी है, ठीक है। हम लोगों ने कल कोई ट्रेड नहीं लिया क्योंकि कल का सेटअप था ही नहीं, और आपने भी देख लिया सर bank nifty में कुछ ऐसा, कुछ ऐसा सेटअप नहीं था कि इसके अंदर हम ट्रेड कर पाए, तो yesterday was no trading day. बाकी जो लोग bank nifty पेड कॉल्स के लिए इंटरेस्टेड है आप डायरेक्टली मुझे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो on the number eight seven double eight nine seven one two four eight. अपने चार्जेस है सिक्स थाउजेंड रुपीज मंथली। जिन लोगों ने एंजल ब्रोकिंग अकाउंट ओपन किया उनके लिए डायरेक्टली टेन परसेंट ऑफ है, तो charges are five thousand four hundred rupees monthly. Angel broking account open करवाना चाहते हो बिल्कुल करवा सकते हो, उसके लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, उस पर डायरेक्टली क्लिक करिए, नाम नंबर लिख के सबमिट कर लीजिए, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। अपना कोड है पी एस एन एस आर। जो लोग long term के लिए एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो, जिसके अंदर में अच्छे स्टॉक्स होल्ड करना चाहते हो, अगर उसके लिए जुड़ना है तो बिल्कुल जुड़ सकते हो। उसके चार्जेस eight thousand one hundred rupees monthly, जिसके अंदर में आपको मैं छह स्टॉक्स प्रोवाइड करता हूँ with a proper buying level, stop loss और मेरे पर्सनल क्या टारगेट्स है उसके अंदर में। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ bank nifty पे। सर ये आ गया आपके सामने bank nifty का चार्ट। अब bank nifty के लिए हम लोगों ने क्या डिस्कस किया है, हम लोगों ने सर bank nifty के लिए इस जगह पे ये डिस्कस किया था कि जहां पे आप ये फॉर्म करे हो इट इज गुड, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर सर आपको थर्टी टू थाउजेंड का लेवल तो आना चाहिए। अब जो सिनारियो मैं आपको nifty में बता रहा हूं वो सिनारियो अगर यहां पे होता हुआ दिखा कि ये आके चौदह हजार एक सौ के आसपास रुकता है या टेस्ट करना चाहता तो चौदह हजार दो सौ पचास इसी जोन में निकलता है, तो सर bank nifty के पास में भी जगह है। अब वो जगह कैसी है उसको डिस्कस कर लेते हैं। nifty का चार्ट देखो, पलट के अगर हम दो सौ पचास तक आए, bank nifty बिल्कुल आ सकती है thirty two thousand seven hundred and fifty करना चाहती है, इस जोन के अंदर हमारे वापस आ सकती है। ये वाला जोन हमारा पर्पल कलर का बॉक्स बना हुआ है अराउंड थर्टी टू थाउजेंड फोर hundred, जिस जगह पे खड़ी है वहां से हजार पॉइंट। अगर ये हजार पॉइंट गिरती है तो सर ये ढाई सौ पॉइंट गिरता है, हिसाब बराबर। अगर आप यहां पे देखते हो कि ये यहां से सौ पॉइंट और गिर गई चौदह हजार एक सौ के लिए, तो सर इसने आना चाहिए thirty two thousand two hundred, thirty two thousand one hundred के आसपास में।
ये भी सर ट्रैप कर सकती है 32,000 के लेवल को टच करने के पहले। पर अगर nifty में हमको ये दिखता है कि ये 14,000 तक आ रहा है बिल्कुल आराम से, तो सर banknifty 32,000 आएगी ही आएगी ही आएगी, उसके पास में कोई दूसरा चारा नहीं है। सेकंड चीज आपको बता दूं, banknifty की जो मूवमेंट है ना वो उसके अंदर अभी भी स्ट्रेंथ नहीं आई है। banknifty जो एलिमेंट है ये अभी भी वीक है। तो भले ही आपको चार्ट में ऐसा दिख जाए कि चल रहा है ऊपर में रुक रहा है, सर ये इस जगह पे इसने तो रुकना नहीं चाहिए था, पर nifty रुका था इसलिए ये रुक गया। और मैंने आपको क्लियरली इसी कंसेप्ट पे बताया था कि यहां से जब ये ऊपर खुल गया sir it is not that much easy to go on the top बिना काम कंप्लीट किए। सेकंड चीज यहां पे सर एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, चार बार आपने उस सपोर्ट को टेस्ट किया और उसको इतने तेजी से इतने गंदे तरीके से तोड़ा है और एक ही बार की मूवमेंट में ऊपर चले जाओगे, नॉट पॉसिबल। ये इतने बार आपने जब इतना बार किसी का पैसा यहाँ पे किसी ने बाय किया है, इतना पैसा लगाने के बाद भी तो ये सपोर्ट नहीं होल्ड कर पाया, तो सोचो कितना वीक था। तो ये इस बार में इतनी ताकत आ गई कि एक बार से इतना काट के चले जाए, नॉट पॉसिबल। प्राइस कटी है, टाइम देना ही पड़ेगा। तो अगर मैं अपना यहाँ पे कंसेप्ट लगाता हूँ, थोड़ी साइकोलॉजी लगाता हूँ, और अगर मैं देखता हूँ कि सर यहाँ पे कम से कम मेरा एक से डेढ़ हफ्ता, डेढ़ हफ्ता तो कहीं नहीं गया सर, डेढ़ हफ्ता तो अभी भी पेंडिंग है, तो सर डेढ़ हफ्ता तक इसको इसी जोन के अंदर में कुछ ऊपर कुछ नीचे, कुछ एक दिन गैप अप या गैप डाउन, यही करके काम करना है। तो एक हफ्ते तक सर आपको सिंपल हिंट मिल गई, आपका कैपिटल कितना इन्फ्यूज करना है ये आपको पता होना चाहिए, क्वांटिटी कितनी लेनी है ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा ट्रेड करने में। एक रिमाइंडर सबके लिए, जितने हवे में थे दो तीन दिन से कि बढ़िया पैसा बन रहा है, वो पैसा ऐसा हो सकता है कि आपको आने वाले एक महीने का पूरा पैसा एक साथ दे दिया गया हो। You can not blame the market की मार्केट आपने मुझे इस महीने पैसा क्यों नहीं दिया, क्योंकि मार्केट ने आपको दिखा देगा वो कि भैया देखो ये पागल हूं जो मैं 34,200 से जो कंटिन्यू गिरता हुआ आया था, आपको 32,000 का लेवल दिखाया, इसका पैसे का हिसाब कहाँ है आपके पास? बोले हाँ सर ये तो पुरानी बात होगी। ना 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 ना, यही है वो चीज, एक महीने का पैसा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको जो भी लेवल बताया सब समझ में आई होगी। वीडियो को अभी तक देख रहे हो लाइक बटन जरूर दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए देखती रहे dedicated investments.